हेलो एवरीवन, शुभकामनाएं आप सभी को रक्षाबंधन की। और आप सब जानते हो कि हम लोग कमेंट्स में देखते हैं कि किसके क्या कमेंट्स आए हैं और उनके चार्ट बनाते हैं और उनके चार्ट को हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे, मैम आप एक बार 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 आप कह रहे हो, एक बार आप वीडियो देखो, आपका बन चुका है, ठीक है, तो आप देख लो आप एक बार, ठीक है। इसके बाद ये एक कमेंट आया हुआ है जो हम लोग देखेंगे अनंत जी का, ठीक है। तो चलिए अनंत जी का चार्ट बना लेते हैं। अनंत जी का ये चार्ट है, एस्ट्रोसेज एप्लीकेशन है, आप लोग भी इसको इंस्टॉल कर सकते हो। कोई भी एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करो कुंडली बनाने के लिए, उसके बाद कुंडली आप बना लेंगे और जो दिख रहा है आपको ये लग्न चार्ट कहलाता है। इसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। आज थोड़ा हम कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ें भी बताएंगे, ठीक है, और गोचर भी साथ में देखेंगे। दो आज चार्ट देखेंगे लेकिन थोड़ा डिटेल में देखेंगे, ओके, थोड़ा ही सा डिटेल, बहुत डिटेल नहीं, नक्षत्र पे अभी नहीं जाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप देखेंगे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, सब किसी को दिख रहा होगा, क्या दिख रहा है? शनि नीच के और सप्तम में ही नीच के होके लग्न को देख रहा है, ठीक है। यहाँ पे एक दिक्कत आ गई है। उसके अलावा अब देखते जरा इस घर पे कौन कौन इफेक्ट डाल रहा है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, तो इसको देख लिया जाए तो सप्तम में नीच के शनि है, प्लस केतु देख रहे हैं, ठीक है, और एक नंबर यानी मंगल स्वामी है ना, तो वो आके आके लाभ भाव में बैठे हुए हैं। तो सबसे जो ज़रूरी है देखना, उसमें हम लोग देख रहे हैं कि शुक्र का, गुरु का और केतु का दृष्टि बन रहा है, ठीक है। ये तो आपको दिख रहा है, शुक्र हुआ, गुरु हुआ, केतु हुआ, इनका दृष्टि बन रहा और नीच के शनि बैठे हुए हैं। ये चीज़ें आपको सबको दिख रहा होगा, ठीक है। देखिए अब इसको हम लोग समझेंगे, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। सारे नंबर्स राशि होते हैं और जो हाउस है वो स्टिल रहते हैं, हाउस नहीं मूव करते। उसको आगे बढ़ते हुए आगे से देखेंगे, अगर नहीं समझ में आएगा तो हमारे पुराने वीडियो देखिएगा जिनका स्किप हो जाए, ठीक है। आगे देखिए, समझिएगा बात को। इनके सेवेंथ हाउस में जो इनकी वाइफ का घर है, ये सेवेंथ हाउस कहलाता है और एक नंबर यानी एक नंबर की राशि है यहाँ पे। तो एक नंबर की राशि मतलब मेष राशि होती है और मेष राशि के लॉर्ड कौन है, देखते रहिए चार्ट को ध्यान से देखिए। और एक नंबर के लॉर्ड होते हैं मंगल, ठीक है। तो यहाँ मंगल का प्रभाव भी दिख रहा और मंगल गए बैठे हैं केतु के साथ, है ना, वहाँ पे प्रॉब्लम दिख रही है, टेंशन। और यहाँ पे दृष्टि भी दे रहे हैं, यानी इनकी वाइफ का जो नेचर है वो थोड़ा इनको ठीक नहीं लग रहा। सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि नीच शनि होने की वजह से उनको ना, उनका थोड़ा मतलबी सा व्यवहार होगा, चीज़ों से भाग रहे होंगे, कुछ काम करने से कह सकते हो या कह सकते हो जिम्मेदारी लेने से, इन सब चीज़ों से भागेंगे। ये नेचर आप में भी थोड़ा आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि शनि की दृष्टि है। और वाइफ का नेचर आपको उतना नहीं बढ़िया मिल पा रहा है।
थोड़ा एग्रेशन भी है, और केतु की वजह से ये चीज़ें आपको दिख रही है कि बहुत अच्छा कनेक्शन नहीं बन पा रहा है। इसको हम लोग अभी चेक करेंगे, लेकिन पहले हम लोग फर्स्ट हाउस से आपको बताते चलेंगे। फर्स्ट हाउस में गुरु है और शुक्र है, और शुक्र की ही राशि है। बहुत अच्छी बात हो गई यहाँ पे, शुक्र खुद की राशि में है, गुरु के साथ है, ये बहुत अच्छी बात होती है, ठीक है। लग्न में गुरु होना बहुत अच्छी बात होती है। अब यहाँ से बस चेक ये करना है कि गुरु कैसे हैं और शुक्र कैसे हैं। तो शुक्र तो क्योंकि लगन के ही स्वामी है इसलिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो गुरु हैं जो गुरु हैं वो देखिए, गुरु के दो नंबर होते हैं, सब लोग जानेंगे, बारह नंबर और नौ नंबर, ये दो होते हैं गुरु के। अब इसमें से एक आपका गुरु वहाँ, एक आपका गुरु, मतलब एक गुरु है तीसरे नंबर के और एक गुरु है छठे नंबर के, और ये आके बैठ गए हैं कहाँ पे, आपके लग्न पे। ये होता है रोग के लिए, रोग का स्वामी आके लग्न में बैठ गया है, प्रॉब्लम क्रिएट करेगा ही करेगा। उसके अलावा इस घर से वीरता देखते हैं, ब्रेवरी देखते हैं। ब्रेवरी में गुरु बहुत अच्छा नहीं प्रभाव देते, बट इस ओके, अभी हमको बस इससे मतलब है कि रोग भाव के स्वामी आके बैठ गए हैं लगन में, तो ये हेल्थ इशू देते हैं, ठीक है, स्पेशली पेट से रिलेटेड, लीवर से रिलेटेड, ठीक है, फैट से रिलेटेड, ठीक है। जैसे आपने सुना होगा कई बार लोगों को वेट बहुत तेज़ी से बढ़ने लगते हैं, वो सब गुरु की वजह से भी होता है। फैटी लीवर सुना होगा, ब्लड तक में फैट बढ़ जाना कह सकते हो एक तरीके से कि कोलेस्ट्रॉल का बढ़ जाना भी इनका हाथ होता है, इनका हाथ भी है, प्लस इनका आप देखो सूर्य की दृष्टि भी आ रही है इस वजह से। अब यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात है, आप टाइम पे अगर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी किए रहते तो आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाती, ठीक है, क्योंकि गुरु और सूर्य दोनों अच्छे कंडीशन में है। साथ में आप देखें लग्न का स्वामी लग्न में आके बैठा है, ये भी बहुत अच्छी बात होती है। डिग्री देख लेते हैं, लग्न अट्ठाईस नंबर पे है और शुक्र की डिग्री कितनी है, इक्कीस डिग्री है। चलिए ये थोड़ा सा लग्न जो है ना थोड़ा सा ज़्यादा हो जा रहा है, तो पंद्रह के आसपास रहते हैं तो बहुत अच्छा देते हैं, लेकिन अट्ठाईस है तो ओवरऑल इसको बुरा नहीं कहेंगे अभी, मतलब इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि नहीं मिल सकता, ओवरऑल अच्छा है। और यहाँ पे आपका गवर्नमेंट जॉब दिख रहा था, साथ में मंगल की दृष्टि भी थी, सूर्य की भी दृष्टि थी जॉब वाले घर में, है ना, और प्लस केतु और बुध भी थे, दोनों देख रहे थे, दो सॉरी ये आपके सिर्फ मंगल देखेंगे, केतु और इनका आठवीं नहीं होती, मंगल की आठवीं दृष्टि होती है, ठीक है। तो यहाँ पे दिखा रहा था डिफेंस, पुलिस, इंजीनियरिंग, ये मंगल करते हैं ये सब, ठीक है। जितने भी आपके सेना, पुलिस, डिफेंस, सिक्योरिटी, ये सारी चीज़ें होती हैं जो मंगल की होती हैं। स्पोर्ट पर्सन होते हैं ऐसे लोग, मतलब फिजिकली बहुत एक्टिव हो जाते हैं, मतलब गेम खेलेंगे तो बहुत गेम, बस हाँ इनको पसंद आना चाहिए, क्योंकि अब यहाँ पे शनि देख दे रहा है ना, तो ये आपको जिम्मेदारी से हटाना, निश्चिंत ज़िंदगी जीना, इन सब चीज़ों की ओर थोड़ा कह सकते हो आप डाइवर्ट करता है, ठीक है। ये चीज़ें आपको दिखेंगी फर्स्ट हाउस में जब ऐसा होता है। देखिए एक चीज़ तो और ध्यान दीजिएगा, दुख का कारण बनते हैं ये शनि। दुख का कारण मतलब अगर चीज़ें उतनी ख़राब नहीं भी है ना तो भी आपको ख़राब बहुत ज़्यादा लगेंगी। अगर जैसे एग्जांपल हम पिछले कई वीडियो में आपने देखा होगा, हमने बताया भी है, ऐसे लोग ज़्यादातर अपनी कुंडली दिखाते कई लोगों को, क्योंकि प्रॉब्लम रियल में इनको ज़्यादा फील होती है। जैसे कि अगर किसी ने आपको कोई बात बोला जो बुरा नहीं लगने लायक था उतना, लेकिन आपको बुरा लगेगा वो, और जितना लगना चाहिए उससे ज़्यादा बुरा लगेगा। क्यों? क्योंकि शनि नीच के होके बैठे हैं सातवें घर में, वो भी। तो यहाँ से क्या हो रहा है, लग्न को देख रहे हैं। ये एक थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट है इस कुंडली का, इसलिए हम लोग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या समझ रहे हैं, किसको सही करना, शनि को। सबसे पहली चीज़ आपको शनि को सही करना होगा, ठीक है। ये आपके लाइफ से बहुत सारी निगेटिविटी ख़त्म करेगा। शनि जी के मंदिर भी जाया करें, हनुमान मंदिर जाया करें, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप जाइए, हाँ आपके लिए अच्छा भी रहेगा, ये ज़रूरी है। क्योंकि रीज़न एक और बता रहे हैं, आपके लाइफ में प्यार और खुशियाँ दोनों ही कम है। किसी भी रिश्ते में प्यार आपको फील नहीं हो पा रहा है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे देखिए शनि नीच के हो गए हैं, चाहे वो कोई भी रिश्ता होगा, रिश्तों में प्यार की कमी फील होगी आपको। साथ में खुशियों में संघर्ष दिख रहा है आपको, बड़े मुश्किल से खुशियाँ आ रही हैं लाइफ में आपके, ठीक है। यहाँ शनि की वजह से ये हो रहा है। अब शनि की दृष्टि कहाँ बन गई, आपके भाग्य भाव में, तो ऑब्वियसली भाव भाग्य में स्ट्रगल करवा दिए हैं, ठीक है। लग्न में देख लिए हैं, तो अब देखिए लग्न में जब नीच शनि देखते हैं तो क्या क्या हो सकता है आपके साथ। एक स्किन कलर डार्क कर देंगे, आपके एवरेज जो भी स्किन कलर होगी आपके घर में उससे आपको डार्क कर देंगे, या तो हाइट कम कर देंगे या तो बॉडी पे बाल बढ़ा देंगे, ठीक है। इन सब चीज़ों से ध्यान रखेंगे, पता चल जाता है शनि। चेहरे का एक अलग रूप होता है शनि का, देख के बता देगा कोई भी कि इनके पे शनि प्रभावी है, ठीक है। ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा शनि की वजह से। अब आएंगे आएंगे हम लोग दूसरे घर पे। दूसरे घर में सातवें घर से पहले इस घर फर्स्ट घर को एक बार फिर से एक्सप्लेन करते हैं, क्योंकि हमने सातवें पे चले गए थे सीधे। वाइफ वाले घर पे हम लोग अभी एक्सप्लेन कर रहे थे, फिर आपको बीमारी के बारे में बताया। तो अब देख लेते हैं फर्स्ट हाउस में कौन है, गुरु है और शुक्र है। गुरु बहुत अच्छी बात है, गुरु कई प्रॉब्लम्स कम कर देते हैं, लेकिन शुक्र भी अपनी राशि में ही, ये भी बहुत अच्छी बात होती है। साथ में इसको देख कौन रहा है, राहु देख रहे हैं, ठीक है, और कोई नहीं देख रहा, देख रहे हैं नीच के शनि देख रहे हैं, ये तो हमने बताया। तो देखिए गुरु आपको धार्मिक बनाते हैं, नीच के शनि आपको थोड़े सैड बना देते हैं, जल्दी जल्दी दुखी हो जाते हैं, जिम्मेदारी से ये लोग भागने की कोशिश भी करते हैं, ठीक है, थोड़े कम कह सकते हो कि एक्टिव होते हैं, लेस एक्टिव होते हैं, ठीक है। और शुक्र का होना आराम प्रिय बनाता है, ठीक है। शुक्र जब भी लगन में होगा आराम प्रिय बनाएगा, गुड लुकिंग बनाने की तरफ भी काम करता है। ठीक उल्टा शनि गुड लुकिंग नहीं बनाता है। तो यहाँ पे आपको बड़ा इंटरेस्टिंगली आपको देखना होगा कि एक शुक्र ने कितना काम किया है आपके ऊपर, ठीक है। अब यहाँ शुक्र की डिग्री है इक्कीस और शनि की डिग्री कितनी है, अट्ठाईस।
और शनि वक्री भी है, मतलब पावरफुल हो जाते हैं ऐसे में। तो अब देखना यह है कि इन दोनों में से ज़्यादा अच्छा कौन इफेक्ट डाला है आपके ऊपर। तो शनि का, शुक्र का भी आ सकता है क्योंकि यहाँ पे गुरु है, गुरु भी बहुत अच्छे हैं, स्किन कलर में हल्का येलोइश स्किन कलर देते हैं। हालांकि वो चीज़ें हैं, आप जब दिखोगे हमें तो हम और भी कंफर्म करके बताएंगे। तुला राशि के लोग कैसे होते हैं, तुलनात्मक दृष्टि रखते हैं, तौलते हैं चीज़ों को और जो इनके लिए फ़ायदेमंद होता है, जो सही होता है उस चीज़ों को करते हैं। आइए सेकंड हाउस में चलते हैं। हाँ, एक चीज़ और याद रखिएगा, फर्स्ट हाउस में राहु को अगर देख ले रहा है, फर्स्ट हाउस में अगर राहु देख ले रहा है तो ये सडन गुस्सा देता है, सडनली आपको गुस्सा आएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा आएगा। क्यों? क्योंकि मंगल केतु के साथ है, ये भी एक बहुत तेज गुस्सा के संकेत होते हैं, ठीक है। आइए सेकंड घर को देखते हैं। यहाँ आठ नंबर लिखा है जो कि मंगल की खुद मंगल की राशि होती है और मंगल की दृष्टि भी बन रही है, चौथी दृष्टि। काउंट कैसे करते हैं वो भी देख लेंगे। मंगल जहाँ पे है वहाँ इसको पहला गिनेंगे, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर जाके चौथा, ठीक है। तो ये आप जान जाएंगे मंगल की दृष्टि होती है। इसके अलावा क्या इस घर को कोई देख रहा है ये भी चेक कर लीजिए, तो कोई नहीं देख रहा, ठीक है। तो सेकेंड हाउस में मंगल का देखना कुछ मामलों में अच्छे, कुछ मामलों में ख़राब है। तो जो चीज़ अच्छा है पहले वो देख लेते हैं। ये प्रॉपर्टी बताते हैं कि आप जो घर से, मतलब आप किस तरीके की फैमिली से बिलोंग करते हो, तो आपके पास एक पैतृक घर होने के चांसेस बढ़ा देते हैं। इसके अलावा अब देखेंगे यहाँ से कि ये आपकी वाणी भाव है, तो वाणी भाव में मंगल का होना एग्रेशन देता है। जैसे कि आपका व्यवहार निकल के आया है इसके हिसाब से कि एग्रेशन वाला है, तो मंगल देख लेंगे तो यानी वाणी में भी आपके एग्रेशन आ जाएगा, ठीक है। बहुत लोग होते हैं एग्रेशन होता है लेकिन उसको बोलते नहीं हुआ। चंद्रमा हो जाए सेकेंड हाउस में, शुक्र हो जाए, ये लोग बड़े अच्छे हो जाएंगे, बुध हो जाए, ठीक है, बातचीत में। साथ में अगर लगन में अगर यही तीनों ठंडे में से कोई बैठे तो भी कंट्रोल करते हैं, जैसे कि आपके में शुक्र है तो है तो मंगल केतु के साथ ये बहुत एक्सट्रीम गुस्सा दिखा रहा है, फिर आपको केतु राहु भी देख रहा है तो गुस्सा तो दिखा रहा है लेकिन कंट्रोल हो गया शुक्र की वजह से, लेकिन अभी भी है जो मंगल की वजह से हम, हम आपको बता भी रहे हैं कि मंगल जो है सेकेंड हाउस में देख रहे हैं, वाणी में गुस्सा दिख रहा है। साथ ही वो फैमिली को भी रिप्रेजेंट करता है, तो फैमिली में अब ये देख रहा है है ना, तो फैमिली में अगर देखेगा तो मंगल का फैमिली में देखना फैमिली में कलह करवाता है, झगड़े करवाता है, गुस्सा दिखाता है, फैमिली में गुस्सा दिख रहा है यहाँ पे। और <clears throat> saved money भी होता है सेकंड हाउस, उस पर भी ये निगेटिव इम्पैक्ट डाल सकते हैं, बट मंगल अभी तो अभी आगे बढ़ते चल रहे हैं। तीसरे घर को देखेंगे, गुरु का गुरु का है, ठीक है, नौ नंबर गुरु का होता है और गुरु लग्न में आके बैठे हैं और ये वीरता का घर होता है। इस घर से हम लोग ब्रेवरेस ब्रेवनेस देखते हैं। गुरु को बहुत ब्रेव तो नहीं माना गया है, ठीक है, बट इस के सही है, अभी लग्न में आके बैठे हुए हैं। देखिए गुरु कभी भी हो अच्छे माने गए हैं, गुरु को अच्छा माना जाता है। आप कितने भाई बहन हैं ये सारी चीज़ें यहाँ से पता चलता है। दो भाई तो यहाँ दिख रहा है शनि की वजह से, शुक्र की गुरु की वजह से, ठीक है, सात एक आठ एक नौ कोई बहुत ठीक है। हाँ, एक केतु भी देख लिए अब यहाँ पे, केतु देख ले, यहाँ थोड़ी दिक्कत कर दिया इन्होंने, ना होने देने की कोशिश कर रहे हैं ये, ठीक है, कोई बात नहीं, डर थोड़ा सा ब्रेव कम दिखा रहा है इस वजह से, ठीक है। आइए अब चौथे घर पे आते हैं जहाँ दस नंबर लिखा हुआ है। इस घर से हम क्या देखेंगे, आपका देखेंगे खुद की प्रॉपर्टी, आपकी मम्मी और आपकी खुशियाँ, तीन चीज़ों पे स्पेशली ध्यान देंगे। और यहाँ से हम लोग इसको चेक करते हैं इस घर को कौन कौन देख रहा है। सबसे पहले स्वग्रही, स्वग्रही मतलब स्वराशि, मतलब जो चार नंबर होता है चंद्रमा का होता है, चंद्रमा उसी पे बैठे हुए हैं और इस घर को देख भी रहे हैं। इसके अलावा इसको शनि भी देख रहे हैं जो कि नीच के हैं और इन खुद का है ये, ठीक है, खुद की राशि है ना, ये खुद की राशि दस नंबर ग्यारह नंबर शनि की होती है और शनि की दसवीं दृष्टि भी बनी हुई है। ये अच्छा तो नहीं है, तो खुशियों में आपके प्रॉब्लम कंटिन्यू दिखा रहा, बट हाँ एक अच्छी बात है कि चंद्रमा इसको देख रहा है। भले ही आपको ये आलस प्रदान कर रहा है चंद्रमा, लेकिन ये आपको खुशियों में थोड़ा इजाफा दे रहा है, मतलब परिवार का माहौल ठीक रखने में हेल्प कर रहा है। साथ में आपकी मम्मी आपके लिए अच्छी हैं, ये यहाँ से पता चल रहा है, भले उनकी भाषा आपको नहीं पसंद आ रही है लेकिन दस नंबर की वजह से, लेकिन वो आपके लिए ठीक है। और चंद्रमा है जो देख भी रहा है, कर्म में बैठा हुआ है इसलिए नहीं ठीक है। बाकी सब बढ़िया दिख रहा है इस घर से। खुशियों को लेके आपको प्रॉब्लम फील हो भी रही है क्योंकि शनि नीच के हैं, तो पहला एक घर ये और एक घर ये, यहाँ से फल पूरा नहीं आ पाएगा क्योंकि इसी घर दोनों घर के स्वामी हैं जो नीच के हो गए हैं, ठीक है, क्योंकि दस नंबर और ग्यारह नंबर शनि का होता है और शनि नीच के हो गए हैं, इस वजह से आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, खासकर फोर्थ और फिफ्थ हाउस से, ठीक है। आइए फिफ्थ हाउस की बात करते हैं। बच्चे को लेके थोड़ी दिक्कत यहाँ दिखा रहा है, यानी आपने फेस भी किया है, लेकिन गुरु की दृष्टि काफ़ी गनीमत है, काफ़ी अच्छा करने की कोशिश कर रहा है। राहु के यहाँ होने से कहा सुनी बढ़ती है, ठीक है, बातों बातें गर्म होती हैं। साथ में एक आपको इन यंग एज में प्रॉब्लम भी हुई होगी लव लाइफ में भी। साथ में अगर गुरु की बात करें तो गुरु क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं, देखिए गुरु की पांचवी दृष्टि यहाँ आ रही है, गुरु की पांचवी दृष्टि आ रही है, फिर मंगल भी देख रहे हैं और बुध भी देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ तो दिखा रहा है आपको थोड़ा सा बच्चे में डिले या दिक्कत, उसके बाद से बच्चा दिख रहा है, मंगल मतलब दिखा रहा है कि एक आपको लड़का आते दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, लड़का दिख रहा है। बुध के लिए जेंडर को नहीं बताया जा सकता, लेकिन आ रहा है, अच्छी बात है, अच्छा कंडीशन दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद से मेल ही दिखा रहा यहाँ पे। उसके अलावा फिर यहाँ से आप देख लेंगे आपके ज्ञान के बारे में, तो आप जानते ही हो कि राहु बैठता है तो ज्ञान के लिए कारक होते हैं, थोड़े रहस्यमयी होते हैं, बट ये कारक होते हैं। एक दिन हम राहु के लिए अलग वीडियो बनाएंगे, आप लोग सब लोग ज़रूर देखना कि सारे ग्रहों घरों पे राहु के पॉजिटिव पॉजिटिव क्या इफेक्ट होते हैं। आइए छठे घर के बारे में बात कर ले जो कि आपके जॉब का होता है। तो यहाँ सूर्य देख रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, मैनेजमेंट गवर्नमेंट से जुड़ने के चांसेस है ना, ये सारी चीज़ों को ये बढ़ाते हैं, बिजनेस करने के माइंड भी देते हैं बार बार।
तो ओवरऑल अच्छी चीज़ है, यहाँ पे कनेक्शन इनका दिख रहा है। राजनीति में भी लेके जाते हैं अगर आपके शनि का भी अच्छा हेल्प मिल जाए तो, ठीक है। शनि और मंगल, चलिए बढ़िया है। यहाँ से हम देख ले रहे हैं सूर्य को, सूर्य देख रहे हैं यहाँ पे, तो गवर्नमेंट से जुड़ने के चांस बना रहे हैं। फिर फर्स्ट हाउस में आपका गुरु बैठा हुआ है, ये भी बहुत एक अच्छा सर्विस के लिए, गवर्नमेंट में सर्विस देने के लिए कह रहे हैं। शुक्र भी बैठा हो तो सिस्टम पे बैठ जाता है बंदा, मतलब कंप्यूटर चलाने लगता है, क्यों? क्योंकि शुक्र है। और उसके अलावा ऐसी कोई भी चीज़ जो आर्टिस्टिक हो, ब्यूटीफुल हो, ब्यूटी से रिलेट हो, ये सारे शुक्र का काम होता है, ठीक है। आपके जो प्लेनेट है, आपके जितने भी ग्रह हैं, उनमें जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है वो शनि है, क्योंकि वक्री भी है और नीच भी है, ठीक है। तो शनि का बहुत ज़्यादा आपके ऊपर इफेक्ट पड़ा है और शनि की आपको पूजा बहुत करनी चाहिए, ठीक है। तो शनि, शुक्र और चंद्रमा, ये तीनों आपके ऊपर हमेशा बड़े इफेक्टिव रहेंगे, ठीक है। शुक्र आप जानते हो ब्यूटी से रिलेटेड है, ठीक है, लग्जरियस लाइफ से रिलेटेड है, प्लीज़र से, कंफर्ट से रिलेटेड है, लड़कियों से रिलेटेड है। साथ में आप देखो कोई भी चीज़ आप डिज़ाइन करोगे तो उससे भी शुक्र को जोड़ा जाता है। फिर कंप्यूटर में काम करना जोड़ा जाता है, आ, कोई चीज़ डिज़ाइन करना हमने ऑलरेडी बता रखा है आपको, कपड़ों का डिज़ाइन करना भी इसके साथ जोड़ दिया जाता है। तो शुक्र इन सारी चीज़ों को आपकी लाइफ में बार बार लेके आएंगे। उसके अलावा जो चंद्रमा है अपने ही घर में बैठा है, इसका मतलब है कि आपको कोई चीज़ में रिसर्च करना, डीप चीज़ों को पढ़ना, ये सारी चीज़ें भी चंद्रमा यहाँ से आपको शनि के साथ दे दे रहे हैं, ठीक है। साथ में ये आर्ट, डायरेक्शन, रिसर्च, इन सब चीज़ों को बताता है चंद्रमा। तो इन सब चीज़ों से रिलेट करता हुआ चीज़ आप कर रहे होगे, ठीक है। इन फ्यूचर इन इन फ्यूचर भी इसमें आप अच्छा करोगे। छठे नंबर से आपको ये सब चीज़ें हमने बता दी, इस चीज़ पे ध्यान देंगे। ज़्यादा शुक्र, चंद्रमा और शनि, ये तीनों ही सबसे ज़्यादा आपके ऊपर इफेक्टिव हैं इस घर के लिए, ठीक है। आइए फिर देखते हैं सातवें घर में जो ऑलरेडी हमने बता रखा है, शनि खराब होने की वजह से दिक्कत बढ़ रही है। आठवें घर में देखते हैं शुक्र है, शुक्र जो कि जाके लगन में बैठे हुए हैं, क्योंकि ये लग्नेश है इसलिए कोई बात नहीं है, लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज आएगा आपके लाइफ में, ठीक है। उसके बाद से आते हैं पॉजिटिव चेंज आएगा, इतना है। उसके बाद है और फिर उसके बाद से उससे एज वेज सब भी चीज़ है, बट इसका कोई मतलब नहीं है, हम लोग देखना नहीं चाहिए उसको, ठीक है। नौवें घर की बात है जो भाग्य को कहलाती है, नौ नौवां घर जहाँ पे तीस नम, तीसरा नंबर लिखा है, शनि देख रहे हैं इसको, साथ में राहु भी देख रहे हैं। भाग्य में आपके बड़े ही संघर्ष दिखा रहा। फिर गुरु देखना, ये एक अच्छी बात हो गई, बहुत अच्छी बात हो गई गुरु का देखना, वरना आपकी लाइफ में संघर्ष ज़्यादा दिखा रहा है और इसका रीज़न भी आपको दिख रहा है जो हमने बताया आपको, ठीक है। तो नौवें घर से भी आपको प्रॉब्लम फील आ रही है। साथ में ज़रा एक बार आप ये भी ज़रूर चेक करें कि आपके मम्मी और पापा क्या किस टाइम में आपके साथ नहीं रहे, ठीक है। और जो इसमें स्पेशली इसमें दिख रहा है शनि के शनि के प्रॉब्लम की वजह से कि पापा को प्रॉब्लम है इसमें, ठीक है। शनि की दृष्टि है, फिर राहु की भी दृष्टि है, ठीक है। यहाँ एक प्रॉब्लम ज़्यादा दिखा रहा है पापा को आपके।
स्वभावतः वो एक शांत प्रवृत्ति के अच्छे इंसान थे, ठीक है। आएंगे हम लोग देखेंगे दसवां घर। दसवां घर जो बिजनेस का होता है, बिजनेस में आप चंद्रमा से रिलेटेड ही बिजनेस करेंगे जब भी आपका मूड आए करने का, ठीक है। तो यहाँ पे आएंगे और शुक्र उसमें प्रभावी रहेंगे, शनि प्रभावी रहेंगे बिजनेस में। तो शुक्र का बिजनेस जो कि हमने ऑलरेडी बताया आपको, शुक्र और चंद्रमा का ये सारी चीज़ें होती हैं। ऐसी कोई भी चीज़ मान लो खाना बनाने की चीज़ें करो तो उसमें नए नए डिश ईजाद करिए, वो आपको बहुत सूट करेगा। उसके साथ आप वर्कर्स को रखिए अपने अंडर में मेहनत करने वाले, ठीक है, वो शनि रिप्रेजेंट करते हैं। तो वो जब भी ऐसा होगा तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। हाँ, किसी भी वर्कर को, रिक्शे वाले को, ठेले वाले से बुरा व्यवहार ना करें, छोटे मोटे कीड़े मकोड़े इन सबको मारे बिल्कुल नहीं, ठीक है। आपका शनि लगातार ख़राब हो जाएगा और ये और प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, ठीक है। आइए आपके आय मतलब जो आपके पास आ रहा लाभ उसके बारे में देखेंगे। तो यहाँ पाँच नंबर लिखा है, केतु है, बुध। देखिए मंग, मंगल का होना तो बहुत अच्छा है, केतु का होना यहाँ प्रॉब्लमेटिक है। आप अपने आय को लेके, अपने लाभ को लेके चिंतित दिख रहे हैं केतु की वजह से, ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट। बारहवां घर जहाँ पे सूर्य खुद बैठे हुए हैं, बारहवें घर से हम लोग विदेश जाने का योग भी देखते हैं। यहाँ से आप जन्म स्थान से दूर जाते हुए दिख रहे हो। और ये किस घर के स्वामी हैं? आय भाव के, ठीक है। तो आप कमाई कहाँ करेंगे? अपने जन्म स्थान से दूर जाके, ठीक है, आप कमाई करते दिखेंगे, ठीक है। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखेंगे। इसके अलावा आपका हम जरा सा एक बार नौमास देख लेते हैं कि मैरिड लाइफ कैसा जाएगा, वो पता चल जाए। वैसे तो आपका मैरिड लाइफ अब चल ही रहा है। केतु आ गया फर्स्ट हाउस में, टेंशन दिख रहा है, फर्स्ट हाउस से दिख गया किस टेंशन है यहाँ पे। शनि की डिग्री सुधर गई है, बहुत अच्छा, लेकिन शनि राहु है, यहाँ पे भी एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, ठीक है। संघर्ष दिख रहा है आपके, आप दोनों में सामंजस्य बनाने में संघर्ष दिख रहा है और झगड़ा जगह ले रहा है, ठीक है। इसलिए आप समझदार हैं, जो हम चीज़ें बता रहे हैं उसको ध्यान से सुनेंगे और उसको बचाएंगे। यहाँ खुशियों के घर में चंद्रमा बहुत बढ़िया, पिछली बार भी चंद्रमा ने आपको इस घर से बचाने की कोशिश की थी और ये एक अच्छा रिस्पॉन्स है, ठीक है, अच्छी बात है। तो यानी आपके चंद्रमा आपको अच्छा, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं। आइए इसके अलावा हम देख लेते हैं आपके गोचर को भी, जो कि हम अगली एक और चार्ट देखेंगे उसमें भी ये सब चीज़ें देखेंगे। सबसे पहली चीज़ गोचर में आप लोग ध्यान रखेंगे हमेशा, जो चीज़ हम बता रहे हैं ध्यान दीजिएगा कि जब जब हम गोचर देखते हैं तो जो प्लेनेट जहाँ जा रहा है उसके इफेक्ट पड़ते हैं, ठीक है। जैसे इनके इस घर को देखें, चतुर्थ घर को, चतुर्थ घर में, चौथे घर में देखिए कि कौन कौन देख रहा है। एक तो पहले देख रहे हैं जुपिटर, वीनस, शुक्र। शुक्र के देखने की वजह से, वीनस मतलब शुक्र, शुक्र के देखने की वजह से कुछ ये घर में काम करवाते हैं इंटीरियर, या कोई गाड़ी लेने के चांसेस बना देते हैं, ठीक है। ये होता है चतुर्थ घर। चतुर्थ घर में जब अगर शुक्र देखे तो प्रॉपर्टी से रिलेटेड खेलना, घूमना, खाना पीना सब आता है। शुक्र के जो कैरेक्टर है वो सब दिखेगा।
और क्योंकि ये संपत्ति का है तो इससे संपत्ति से कोरिलेट करके देख लेते हैं, ठीक है। पहली चीज़, लग्न में केतु है, जैसा कि हमने बताया इस समय स्पेशली आपके टेंशन का टाइम चल रहा है, लेकिन आप धार्मिक भी फील करेंगे और थोड़ा ये कह सकते हो कि देश दुनिया से कटने का मन करेगा। ये यहाँ से आपको केतु दे रहा है, ठीक है। ये लंबे टाइम से चल रहा है, ये एक साल हो गए होंगे इनको, एक डेढ़ साल, ठीक है। ये एक साल से है यहाँ पे, एक साल से ज़्यादा से, तो ये हो रहा है आपको, लेकिन दो साल नहीं हुआ है, ठीक है। साथ में अब यहाँ पे आ गए हैं आपके मंगल, तो अब आपको ये चीज़ और ज़्यादा होंगी, क्या सेपरेटिव टेंडेंसी अभी आपको और ज़्यादा फील करेंगे, सब चीज़ छोड़ छाड़ के साइड रहना, ये सब मन आपको बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि मंगल आए हुए हैं आपके बारहवें घर में। साथ में यहाँ से देख रहे हैं कि इसका एक्सीडेंटियल घर और आपके झगड़े का घर है, जॉब का घर है, दुश्मन का घर है, तो यहाँ पे मंगल का देखना थोड़ा सा आपके लिए नुकसान कर सकता है, मतलब छोटे मोटे एक्सीडेंट होने के चांस बन रहे हैं और किसी से झगड़े होने के भी चांस बन रहे हैं मंगल के यहाँ देखने की वजह से, ठीक है। अच्छी बात है, सॉरी अच्छी बा, अच्छी बात है कि आप चीज़ों को जान रहे, समझ रहे, सीख रहे, तो आप उस पर कंट्रोल कर सकोगे, ठीक है। आइए फिर देखते हैं, सूर्य स्वग्रही है, बहुत अच्छी बात है, सूर्य अपने ही घर में है, तो सूर्य का भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। कोई चीज़ जो फंसी हुई होगी गवर्नमेंट की तरफ से, उसके आने के चांसेस बनते हैं। लेकिन यहाँ पे अभी यहाँ से क्या आपको प्रॉब्लम मिले, क्या फ़ायदा मिलेगा, तो क्योंकि देखिए अभी हम आपको एक चीज़ दिखा दें, डिग्री देख लीजिएगा, यहाँ पे सूर्य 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 कहाँ गया, सन कहाँ, सन यही है, सन तेरह डिग्री का है, मतलब तेरह दिन के हो गए हैं ये, तो तेरह दिन से हो रहा है ये, ठीक है। अब तेरह दिन से आप यहाँ पे देखेंगे कि आपके आय वाले घर में पॉजिटिव रिस्पांस आ रहा है। अगले तेरह दिन यानी अगले पाँच छः सात सत्रह दिन अच्छे ही हैं आय से रिलेट करता हुआ, ठीक है। ये स्पेशली ये मिड टाइम चल रहा, ये आय को लिए अच्छे हैं, ये बिजनेस के लिए अच्छे हैं, ये दोनों ही अभी अच्छे काम कर रहे हैं अपने घर पे, ठीक है, अभी के लिए। साथ में ये भी घर बहुत अच्छा हुआ, देखिए अभी आपके धार्मिक बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि एक तो जुपिटर भी देख रहा है, प्लस केतु खुद ही संन्यास के कारक होते हैं, साथ में मंगल भी है, तो ये ऐसा ही मन बना देते हैं, ठीक है। ये एक चंडाल योग बना हुआ है, चंडाल योग बना हुआ है जो आपको खुद को देख, चंडाल योग बनने का मतलब समझ जाओ, थोड़ी सी मतलबी प्रवृत्ति हो जाती है, ठीक है, चालाकी से, ठीक है, ऐसे ही आप समझ जाओ है तो वो और भी बहुत कुछ। पांचवें घर में शनि है और मून है, चंद्रमा है और शनि है, शनि चंद्रमा दोनों होता है तो ये भी टेंशन क्रिएट करता है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा टेंशन क्या दिख रहा है आपके पुत्र वाले घर में और रिश्तों के रिश्तों में प्यार, इन दोनों ही चीज़ में आपको हाईली टेंशन दिखा रहा, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा टेंशन दिखा रहा, संघर्ष दिखा रहा है, ठीक है। ये अभी आपका गोचर है, अब ये जैसे जैसे ये लोग आगे बढ़ेंगे तो ये घर खाली होगा, तो ये प्रॉब्लम्स कम हो जाएंगे, फिर ये शिफ्ट हो जाएंगे कहाँ पे, आपके खुशी वाले घर पे। शनि की मूवमेंट, सॉरी उल्टा बता दिया हमने, ग्यारह से बारह में जाएंगे तो यहाँ ना जाके वो यहाँ आएंगे इस घर में, तो शनि यहाँ को मूव करेंगे, यहाँ आएंगे तो आएंगे कोर्ट कचहरी वाले घर में आपके, ठीक है। कोर्ट कचहरी होने के चांसेस बन जाएंगे। यहाँ ढाई साल रुकते हैं, शनि का मालूम ही होगा आपको, ढाई साल रुकते हैं। अब ये क्योंकि यहाँ है तो ये ढाई साल में आगे भी इफेक्ट डालेंगे और पीछे भी डालेंगे, इसीलिए साढ़े सात ही हो जाता है। जब भी शनि जहाँ भी रहेंगे वहाँ ढाई साल इफेक्ट डालते हैं, उसके पीछे वाले में भी ढाई साल डालते हैं, उसके आगे वाले में भी ढाई साल डालते हैं, ठीक है। तो अभी आपके ये रोग भाव में भी एक्टिव हैं शनि, शनि आपके रोग भाव में एक्टिव हैं। फिर अभी आपका देख लिया जाएगा दशा क्या चल रहा है, तो इस हिसाब से आपको देखेंगे तो रोग के बारे में बता देंगे, ठीक है। शनि नॉर्मली एक लो ब्लड प्रेशर के भी शिकायत करते हैं, ठीक है। खून की कमी, लो ब्लड प्रेशर, ये सारी चीज़ों के भी शिकायत कर देते हैं, ठीक है। ये भी इनका है, या जो भी बीमारी रहता है उसको लंबा खींच देते हैं। तो अभी आपने समझ लिया गोचर के बारे में भी। बाकी कोई अगर जरूरी क्वेश्चन पूछना चाहते हो और भी कुछ कहना चाहते हैं तो आप हमें हमारे हर जगह, हम हर सोशल मीडिया पे अवेलेबल हैं। आप कहीं पे भी मेरे Dr. Vedic Astro नाम से सर्च करेंगे हम मिल जाएंगे, ठीक है। आइए चलिए देखते हैं next video, sorry next chart. तो नेक्स्ट चार्ट पे आते हैं यहाँ पे, चलिए इनका देख लेते हैं rittick mondal के। तो ये rittick mondal जी का चार्ट है, ठीक है। आइए इसको देखेंगे, समझेंगे और जानेंगे। जैसे पिछली बार बताया कि इस पर भी हम लोग एक एक चार्ट को समझते हुए आगे बढ़ेंगे और इसको हम लोग गोचर से, दशा से और इनके नौमास से सबसे मिलाते हुए आगे बढ़ेंगे, जिससे और चीज़ों को ज़्यादा आप समझ पाओगे, देख पाओगे, सीख पाओगे, ठीक है। तो आइए इसको चेक करते हैं। सबसे पहले एक चीज़ आप लोग देखोगे, सबसे पहले जो भी प्लेनेट उच्च के हों नीच के हों उनको निकाल लेते हैं। यहाँ एक बहुत अच्छा चीज़ दिख रहा होगा आपको, गुरु और चंद्रमा साथ में है और गुरु जो है वो उच्च के होके बैठे हैं। बहुत अच्छी बात हो गई है। उच्च के गुरु चंद्रमा है, साथ में ये पंचम को देख रहे हैं। ये लोग ज्ञान के भूखे होते हैं और ज्ञान पाते ही पाते हैं लाइफ में। astrology भी ये अच्छा जानने की कोशिश करेंगे और सीखेंगे भी, क्योंकि अभी ये ज्ञान वाला घर एक्टिव होने बहुत चीज़ सीखना चाहेंगे, ठीक है। और बहुत अच्छा योग बनाइए, इवन आप पैसा भी अच्छा कमाओगे, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है, पैसा आप ज़रूर कमाएंगे और अच्छा कमाएंगे। साथ में सूर्य आपके सप्तम में है, ये लग्न को देख रहा है, तो गवर्नमेंट से जुड़ने की भी कोशिश आप कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं, अच्छी रिस्पॉन्स मिलने के चांसेस आपके दिख रहे हैं। मैरिड लाइफ में आपके प्रॉब्लम दिख रहा है, सप्तम भाव के बारे में बात कर रहे हैं पहले, तो यहाँ पे देखेंगे तो मंगल की चौथी दृष्टि है, है ना।
और सूर्य बैठा है, तो यहाँ बहुत खटर पटर चांसेस दिख रहे हैं, ठीक है, आपके मैरिड लाइफ में। लेकिन इसके स्वामी उच्च के होके बैठे हैं, इसलिए संभालने की बहुत कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सप्तम भाव को देखने के लिए हम एक बार नौमास को भी देख लेते हैं। नौमास में देख रहे हैं चंद्रमा यहाँ खुद आके बैठा है, वेरी गुड, ठीक है। शुक्र यहाँ बैठा है, ये भी गुड। यहाँ शनि बैठा है, शनि का राशि है, थोड़ा सा यहाँ डिस्टर्ब कर रहे हैं शनि, जबकि उच्च के हैं, वेरी गुड, ठीक है। तो कहा जा सकता है ओवरऑल सब कुछ बेटर है, काफ़ी कुछ मैनेज हो जा रहा है। बस लग्न पे आ गए हैं केतु, देख रहे थोड़ा टेंशन दे रहे हैं, बट ओवरऑल बढ़िया है, कोई बात नहीं है। इतना तो ये बहुत बढ़िया दिख रहा, यानी आप अच्छे से ले जाओगे, ठीक है, अच्छे से शादी भी करके बढ़िया से रख सकोगे चीज़ों को। लग्न की डिग्री देखें, बस लग्न की डिग्री होने की वजह से थोड़ी अस्थिरता आ जाती है आपके नेचर में, अस्थिरता दिखेगी। उसके अलावा छः नंबर नंबर पहले घर में छः नंबर का मतलब ये होता है बुद्ध, बुद्ध जो होता है बचपना दिखता है, इनको मोटिवेट कर लेते हैं। दूसरा सॉरी कह सकते हो कि इधर उधर कह सकते हो बातों में घूम जाना, ऐसा दिखता है यहाँ से जब छः नंबर हो तो। और ये किसी के एक भक्त जरूर होते, मतलब आप किसी को एक बहुत ज़्यादा मानोगे, किसी के एक बड़े भक्त बनोगे, और ये बहुत अच्छी भी बात है, होना चाहिए लाइफ में, ये बहुत ज़रूरी होता है, कई जगह बहुत काम आता है। बात करेंगे प्रॉपर्टी की, तो आप अपने लिए प्रॉपर्टी ज़रूर बनाओगे, क्योंकि मंगल है यहाँ पे, अपने लिए घर तो आप बनाओगे ही बनाओगे। बहुत अच्छा कंडीशन दिखा रहा है यहाँ पे। फर्स्ट हाउस की बात कर लें एक बार पहले ठीक से डिटेल से कि फर्स्ट हाउस को देख कौन कौन रहा है। तो दो दो चार एक पाँच राहु देख रहे हैं। राहु देखने का मतलब है सडन गुस्सा, सडनली गुस्सा आता है। फिर सूर्य का देखने का मतलब ये थोड़ा जिद में तब्दील होने के चांसेस है। हाँ, लेकिन आपके बातों में और चीज़ों में या एटीट्यूड में कैसे भी आपको नहीं पता चलेगा, लेकिन दूसरे लोग आपको ईगोइस्ट कह सकते हैं, एटीट्यूड है वह बहुत, ईगो है बहुत, ये कह सकते हैं, ठीक है। साथ में आपको आंखों को भी थोड़ा दिक्कत हो सकता है, हो सकता है आपने चश्मा लगा लिया हो अभी से ही, ठीक है, ये यहाँ दिख रहा है, ठीक है। आपको सब चीज़ को मैनेज करना, सब चीज़ पे गवर्न करने का एक मन करता होगा, इसलिए थोड़ा सा आसपास में चीज़ें उतनी बढ़िया से रह नहीं पाती हैं, ठीक है। आइए सेकंड घर को देखेंगे कि कौन कौन देख रहा है सेकंड हाउस को। और ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई नहीं देख रहे सिवाय बुध के। तो इस केस में ये बढ़िया हो गया, बातचीत में आप अच्छे हो गए हैं, सात नंबर है ना, अच्छा हो गया। साथ में बुध का देखना भी इस घर में बहुत अच्छा होता है, बातचीत में अच्छे होते हैं लोग, और कह सकते हो बातें ऐसे करते हो कि लोगों को अच्छी लगती हैं, ठीक है। तीसरे घर की बात करेंगे, अब यहाँ पे गुरु आ गया है, गुरु की दृष्टि आ गई है, ठीक है। राहु केतु की होंगे, तो के, केतु तो ऑलरेडी है, उसके अलावा कोई और देख रहा है क्या? नहीं देख रहा, ठीक है, वेरी गुड। तो आइए देखते हैं थर्ड हाउस में जब केतु होता है तो एक डर देता है, एक कॉन्फिडेंस में कमी देता है। उच्च का गुरु भी देख रहे हैं, हालांकि यहाँ मंगल की राशि है, मंगल का राशि लिखा है, तो इतने डरपोक भी आप नहीं है, लेकिन कोई एक डर आपके अंदर बैठ जाएगा केतु की वजह से, ठीक है। गुरु का, उच्च का गुरु का देखना यहाँ पे बाकी चीज़ों पे अच्छे इफेक्ट डालेगा, बट ब्रेव होने के लिए गुरु का इसमें कोई लेना देना नहीं होता है, ठीक है। अब यहाँ से बात करेंगे आपके चौथे घर से, आपके खुशियों के, प्रॉपर्टी के, मम्मी के, ये सारी चीज़ें हम जानती हैं। तो प्रॉपर्टी के लिए मंगल बहुत अच्छी बात है, मंगल आपका अच्छा, बहुत अच्छा दिखा रहा है यहाँ पे। साथ में उसको शनि भी देख रहा है, घर बनाना, अपना घर लोगे, अपना घर बनाओगे, ठीक है। ज़मीन और घर दोनों चीज़ें यहाँ से दिख रही है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे कोई और प्लानट देख रहा है क्या? नहीं, तो ठीक है। इसके अलावा अपनी मम्मी के बारे में अब देखा जाए तो आपकी मम्मी को थोड़ी हेल्थ इशू होने के साथ साथ गुस्सा दिखा रहा है, धार्मिक प्रवृत्ति है लेकिन गुस्से के साथ यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ से आप चीज़ों को देख सकते हैं। बात करेंगे खुशियों की, तो खुशियों में मंगल होने की वजह से थोड़ा दिक्कत तो यहाँ खुशियों में दिक्कत दिखा रहा, और साथ में अगर शनि भी देख लें तो ऑब्वियसली खुशियों में प्रॉब्लम आ रही है किसी वजह से। पांचवें घर की बात करेंगे जो कि आपका होता है प्यार का घर, सारे रिश्तों में प्यार, आपके खुद का प्यार, ठीक है, आपका नॉलेज, ये सारी चीज़ें देखी जाती है। तो यहाँ आप देखेंगे सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, जितनी चीज़ें हमने बोल रखी है सारी चीज़ें बहुत अच्छी दिख रही हैं यहाँ पे, क्योंकि एक उच्च का गुरु देख, गुरु तो यार बहुत ऐसा वैसे ही होता है, और उच्च के हों तो और भी क्या कहने, बहुत ही अच्छी बात हो जाती है, ठीक है। तो इनकी जहाँ जहाँ दृष्टि बनेगी सारी जगह पे बड़े पॉजिटिव रिस्पॉन्स आएंगे, बहुत पॉजिटिव, ठीक है। तो इस घर से भी बहुत अच्छे रिस्पॉन्स आ रहे हैं, आपके लड़के होने के चांस भी दिख रहा है। फर्स्ट चंद्रमा यहाँ पे एक हाथ डाल सकते हैं लड़की होने वाले, बट गुरु के और साथ में यहाँ गुरु की भी दृष्टि हर शनि की राशि है, तो लग्न में सॉरी तो लड़के होने के चांसेस बढ़ा देते हैं। आइए छठे घर की बात करते हैं। छठे घर में शुक्र बैठे हुए हैं और इसको कौन देख रहा है? नहीं, केतु नहीं देख रहा है, नहीं देख रहा, कोई नहीं देख रहा, ठीक है। तो शुक्र होने से थोड़ा आपको शुगर से बचना होगा, ठीक है, शुगर से स्पेशली बचे, ठीक है। आराम वाराम के थोड़ा सा कम करते हुए शुगर पे ध्यान देंगे और फिजिकली एक्टिव रहेंगे, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान, कोई एक फीमेल आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है, इसलिए फीमेल को बड़ा अच्छे से हैंडल करिएगा। सातवें घर की बात करेंगे, सूर्य है यहाँ पे जो हमने ऑलरेडी बताया, मंगल देख रहे हैं, सूर्य है यहाँ, मंगल की दृष्टि भी है, प्लस केतु की भी दृष्टि है, केतु है, मंगल है, सूर्य है और उच्च के गुरु देख रहे हैं।
तो यहाँ इन तीनों का देखना, मतलब केतु का, मंगल का और सूर्य का होना, ये बड़ा ख़राब होता है मैरिड लाइफ के लिए। एक एकलौता गुरु जो उच्च के हैं वो सब कुछ यहाँ से हैंडल कर रहे हैं, बचाने की कोशिश कर रहे हैं। और इस घर के स्वामी उच्च के हैं जो कि मैरिड लाइफ के कारक होते हैं, इसलिए यही सब हैंडल कर ले रहे हैं। वाइफ में आपके गुस्सा भी दिखेगा और थोड़ा आपके साथ कनेक्शन में कमजोरी भी दिखेगी, बट आपके नौ मास में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिखा रहा है, आपको हमने अभी दिखाया भी था, तो ये सब कुछ बचा लेगा आपका, ठीक है। आइए उसके अलावा देखते हैं सातवें आठवें घर में, आठवें घर में बुध बैठे हुए हैं और ये आपको मालूम है लाइफ में एक सडन चेंज जो होती है वो इससे रिलेट करते हुए, यानी बुध से रिलेट करता हुआ दिख रहा है। तो तीसरा नंबर छः नंबर लगन है और कर्म है। कर्म और लग्न दोनों को अच्छे से हैंडल करिए, आपके लाइफ में बहुत अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स देगा। एक दिन आपके लाइफ में बहुत बड़ा पॉजिटिव चेंज आएगा अपने कर्म से, ठीक है। शनि बैठा ही हुआ है, कर्मशील आपको बनाएगा ही, तो और कर्म को बढ़ाएंगे और एकदम फोकस करेंगे, टाइम टेबल को अच्छे से फॉलो करेंगे तो आप अच्छा करते हुए निकलेंगे। और क्योंकि भाग्य में आपके राहु बैठा है तो ये चीज़ें सडनली भी देता है, ठीक है। चीज़ें सडनली देने के लिए भाग्य में माना जाता है अच्छा राहु को, ठीक है। इस घर में आपके मंगल देख रहे हैं, राहु, केतु, शनि सब देख रहे हैं। सातवां घर तो कुछ ज़्यादा एक्टिव है। डेली खर्चे पे भी ध्यान देना है, डेली खर्चा आपका बढ़ा रहा है, ठीक है। भाग्य की बात भी कर रहे तो केतु अच्छा साथ दे रहे हैं, राहु अच्छा साथ दे रहे हैं। यहाँ से आएंगे कर्म की बात करें तो शनि बहुत अच्छे हैं, यहाँ पे मंगल देख रहे हैं तो ये भी बहुत अच्छा होता है कर्म में, ठीक है। कर्म के लिए ये भी बहुत अच्छा होता है। इस घर से भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है और यहाँ से आप देख सकते हो बिजनेस को भी, और जॉब में भी हमने बताया कि जॉब भी आप यहाँ से देखेंगे, जो कि शुक्र प्रधान जॉब जॉब यहाँ दिखा रहा है। और क्योंकि गुरु उच्च के गुरु कंसल्टेंसी, टीचिंग ये सारी चीज़ों को देते हैं, तो आप ऐसा भी कर सकते हो, कोई गुरु यानी कोई कंसल्टेंसी कर रहे हैं, ठीक है, और गवर्नमेंट जॉब में भी जा सकते हैं। यानी फिजिकल वर्क तो आप नहीं करोगे, भागा दौड़ी बहुत नहीं रहेगी लाइफ में, और जो भी बैठने का काम होगा बैठ के करेंगे और सिस्टम के साथ काम करेंगे और अच्छा रिस्पॉन्स यहाँ पे दिखा रहे हैं आपकी लाइफ में। बढ़िया, एक बहुत बढ़िया लाइफ आपके आगे रहने वाली है, ठीक है। साथ में फिर अब आ जाते हैं हम आपके सीधे बारहवें घर में, जिसमें शनि की तीसरी दृष्टि है। आपको बाहर घर के घर पे तो नहीं रहेंगे, मतलब अपने मैरिड जहाँ पे सॉरी जहाँ बर्थ हुआ है वहाँ आप नहीं रहेंगे, वहाँ से बाहर जाएंगे, ठीक है। ये चीज़ यहाँ आपको दिखा रहा होगा, थोड़ा चीज़ों पे ध्यान देते रहेंगे ये। और प्लस शुक्र भी देख रहे हैं यहाँ पे, बहुत अच्छी बात है, बाहर जाने के योग बन रहे हैं, गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा। कुल मिला के चार्ट बहुत अच्छा है, ये चार्ट बहुत अच्छा है। देखिए हमने इतना सब देख लिया, अब चलते हैं सीधे आपके गोचर पे।
गोचर में अभी के बारे में बताया जाता है कि अभी क्या चल रहा है, कैसा चल रहा। सबसे पहले लग्न में मंगल आ गया है, तो इस बीच आपको गुस्सा ज़्यादा आ रहा होगा, इरिटेट रह रहे होंगे, ज़्यादा गुस्सा कर रहे होंगे, इस चीज़ पे आप कंट्रोल करें। थोड़ा सेपरेटिव टेंडेंसी भी इसमें देने लगते हैं मंगल, ठीक है, ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसके अलावा जहाँ पे सूर्य होते हैं, सूर्य क्योंकि पांचवा अगर खुद के घर में है और यहाँ देख रहे हैं, अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब दिए तो बहुत अच्छी बात है, अच्छा रिस्पांस आने वाला है, कोई रिजल्ट आने वाला है तो अच्छी बात है। कहीं कोई चीज़ डाल रखा है जैसे पासपोर्ट पास ये ये पासपोर्ट हुआ या फिर आपका मार्कशीट कहीं फंसा हुआ है, तो उस सब के अच्छे रिस्पॉन्स आने के चांसेस यहाँ दिख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि सूर्य है यहाँ पे बुध के साथ, वहाँ से इस घर को देखेंगे। शनि चंद्रमा आपके जॉब वाले घर में बैठे हुए हैं, थोड़ा सा यहाँ से लेके आप टेंशन में रह सकते हैं क्योंकि शनि और चंद्रमा साथ है, लेकिन एक रिसर्च या बहुत डिटेल में जानकारी इकट्ठा करोगे इसी घर से रिलेट करता हुआ, ठीक है, ये भी एक अच्छा रिस्पॉन्स दे रहा है यहाँ पे। लेकिन अब चंद्रमा ढाई दिन ही रहते हैं तो यहाँ से हट जाएंगे, चंद्रमा तो गोचर में फिर कंसिडर नहीं किए जाएंगे। यहाँ आके देखेंगे आप तो जिंदगी जो एक सडन लॉस सडन गेन वाले घर में आके राहु और गुरु दोनों बैठे हुए हैं, जो कि अभी अक्टूबर में यहाँ से हटने वाले हैं राहु, तो गुरु रह जाएंगे यहाँ पे। फिर यहाँ से भी एक अच्छा रिस्पॉन्स आएगा, यानी astrology में बहुत अच्छी नॉलेज आनी चालू हो जाएगी। अभी आप नॉलेज लीजिए, सीखिए, राहु भी वैसे हेल्प करता है, थोड़ा ये अकल्ट को लेते हुए बढ़ता है, ठीक है। भूत पिशाच ये सारी चीज़ें इनको कुछ ज़्यादा पसंद है, निगेटिव एनर्जीज ये सब चीज़ें इनको पसंद बहुत आती हैं। आय में भी अच्छा कंसीडर किया जा सकता है, आय में शुक्र का बैठना बहुत अच्छा होता है। लाइफ में किसी फीमेल के आने के चांसेस बन गए हैं पिछले कुछ दिनों से, आगे कुछ दिनों तक रहेंगे, ज़्यादा दिन तक नहीं रहते ये शुक्र यहाँ पे, लेकिन एक अच्छा टाइम आपका चल रहा है। बस ये एक थोड़ा सा बेटर करने की ज़रूरत है, नहीं तो यहाँ पे शनि का होना, अपनी राशि में बैठना, थोड़ा सा हेल्थ इशू देंगे, लेकिन बहुत अभी घबराने की बात नहीं है। आपको बुखार हो चुका होगा इसी महीने में या होने वाला है, बाकी पंद्रह सोलह दिन बचे हुए हैं, इसलिए ओवरऑल चार्ट बहुत अभी अच्छा जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। घर के आपके कह सकते हो घर पे थोड़ा सा नेगेटिव इम्पैक्ट आया हुआ है आपके घर पे, वाणी वाणी को बहुत सोच समझ के यूज करें और प्यार से बात करें चीज़ों को। ओवरऑल चार्ट आपका अच्छा है, लाइफ में अच्छा करने वाले हो। बाकी किसी भी चीज़ के लिए हम हमेशा अवेलेबल हैं। लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए, आप लोग के सपोर्ट की ज़रूरत है, और जब कोई इतना डिटेल से देखे तो ज़रूर कर दीजिए। Thank you so much, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।